लेकिन रियल वर्ल्ड में ऐसा होता नहीं है। जब देश बनते हैं तो सही और गलत सारे तरीके अपनाए जाते हैं। ये जो डॉक्यूमेंट था ये कंडीशनल एग्रीमेंट था। इसका मतलब ये नहीं कि Kashmir इंडिया का पार्ट बन गया। कि जो हमारी फौज के अंदर मुस्लिम लोग हैं, एक ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि वो उनके साथ जाके मिल जाएं। जब ये लोग बारामूला पहुंचे तो इन लोगों ने इतनी ज्यादा तबाही मचाई कि वहां के लोग आज तक वो चीज भूल नहीं पाए। जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा था वैसे पाकिस्तान का Kashmir को लेकर ऑब्सेशन भी बढ़ रहा था। उनका ये कहना था कि जब एक डेढ़ साल से युद्ध चल रहा था तो उसको थोड़ा और एक्सटेंड कर लेते और पूरा एरिया ले लेना चाहिए था। जो भी चीजें मैंने बताई हैं पाकिस्तान ने यूएन के अंदर खुद एक्सेप्ट करी है और ये ऑन पेपर है। 1947 में जब अंग्रेज भारत छोड़ के जा रहे थे तो 15 अगस्त को जो हमें हिस्सा मिला था उसमें 40% के करीब जो रियासतों का हिस्सा था वो हमको नहीं मिला था। और अंग्रेजों ने ये कहा था कि रियासतों की मर्जी है, वो चाहें तो इंडिया के साथ जाके जुड़ सकते हैं या फिर पाकिस्तान के साथ जाके जुड़ सकते हैं या फिर वो चाहें तो इंडिपेंडेंट रह सकते हैं। देखिए 565 के करीब रियासतें थीं। अगर मैं पाकिस्तान वाला पार्ट हटा दूं तो फिर भी 535 के करीब रियासतें थीं। इन सबको जोड़ के एक देश बनाना था और ये कोई मजाक बात नहीं थी। इसका काम दिया गया था सरदार वल्लभ भाई पटेल को, जो हमारे उस समय के डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर थे। ये कायदा तो ये कहता है कि सारी रियासतों से पूछा जाता, अगर उनका मन होता इंडिया के साथ जुड़ने का तो ठीक है, वरना कोई बात नहीं। लेकिन रियल वर्ल्ड में ऐसा होता नहीं है। जब देश बनते हैं तो सही और गलत सारे तरीके अपनाए जाते हैं। जो छोटी रियासतें थीं उनको तो कॉन्सिक्वेंसेस पता थे, उन्होंने विद्रोह भी देखा था, तो उनकी हिम्मत नहीं थी कि इंडिया के अगेंस्ट में जाएं, वो इंडिया से आके मिल गई। बाकी जो रियासतें थीं कुछ को प्यार से मनाया गया, कुछ को डराया गया और अलग अलग तरीके अपनाए गए। और ये जितनी भी रियासतें इंडिया के साथ आके मिली थी इनसे एक डॉक्यूमेंट साइन कराया गया था, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन, जिसे विलय पत्र भी कहते थे। और ये विलय पत्र हर एक रियासत के लिए सेम था, वर्ड बाय वर्ड। तो पटेल जी ने अपना काम बहुत ही अच्छे से निभाया, सारी रियासतों को इंडिया से जोड़ दिया। बस तीन जगह बात आके फंसी, एक जूनागढ़, दूसरा हैदराबाद और तीसरा जम्मू एंड Kashmir. जूनागढ़ की जो आबादी थी वो हिंदू थी और जो वहां का राजा था वो मुस्लिम था और उसका बिल्कुल मन नहीं था कि वो इंडिया के साथ जुड़े और वो पाकिस्तान के साथ जुड़ना चाहता था। तो फिफ्टींथ ऑफ सितंबर 1947 को उसने जाके एक एग्रीमेंट साइन किया पाकिस्तान के साथ और जूनागढ़ को जाके पाकिस्तान में जोड़ दिया। कायदे में अगर देखा जाए तो जो भी रियासत, चाहे वो पाकिस्तान के साथ जुड़ना चाहे, चाहे वो इंडिया के साथ जुड़ना चाहे, ऐसा वो कर सकती थी। तो वहां पे विद्रोह करा दिया गया और जो राजा था जूनागढ़ का वो भाग के पाकिस्तान चला गया। और जब वहां पे शांति हुई तो वहां पे प्लेबिसाइट हुआ। प्लेबिसाइट यानी कि वहां की जनता वोटिंग के थ्रू डिसाइड करेगी कि उसको पाकिस्तान के साथ जाके मिलना है या फिर उसको इंडिया के साथ जाके मिलना है। और जब वहां पे प्लेबिसाइट हुआ तो 99% वोटिंग इंडिया के साथ जुड़ने के लिए आई। अच्छा, इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज और है कि जब अंग्रेज जा रहे थे तो उन्होंने पाकिस्तान और इंडिया दोनों का जो डिफेंस है वो अपने हाथ में रखा था। दोनों के जो कमांडर थे वो अंग्रेज थे और ये बहुत ही अच्छी चीज थी क्योंकि अगर ऐसा नहीं होता तो बहुत सारी लड़ाइयां और होती। और अब बचे थे हैदराबाद और जम्मू एंड Kashmir. हैदराबाद का जो राजा था वो मुस्लिम था और वो भी पाकिस्तान के साथ जाके जुड़ना चाहता था, लेकिन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था क्योंकि हैदराबाद एकदम बीचों बीच था, तो ये चीज पॉसिबल नहीं थी। और दूसरी चीज, जूनागढ़ में उसने देखा था कि राजा का क्या हाल हुआ था तो वो डरा भी हुआ था, तो उसने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ एक एग्रीमेंट साइन किया जिसे स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट भी कहते हैं। इस स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट का मतलब था कि अभी जो चीज जैसी है वैसी ही रहेगी, एक साल के बाद डिसाइड होगा कि पाकिस्तान के साथ जाना है या फिर इंडिया के साथ जाना है। और पटेल जी भी इस चीज से ओके थे क्योंकि उनको अपना फोकस इस समय जम्मू एंड कश्मीर पे करना था। अगर आप देखोगे तो जूनागढ़ और हैदराबाद का पाकिस्तान से जाके मिलना ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं था, इसलिए पाकिस्तान को बहुत ज्यादा दिक्कतें आई। अगर वो जैसे तैसे करके पाकिस्तान के साथ जुड़ भी जाते तो वही हाल होता जो बांग्लादेश का हुआ। लेकिन जम्मू एंड कश्मीर का बॉर्डर पाकिस्तान से लगा हुआ था और जिन्ना ने जूनागढ़ के अंदर देखा था कि प्लेबिसाइड हुआ था, तो बहुत ज्यादा होपफुल थे कि कश्मीर के अंदर भी अगर प्लेबिसाइड होगा तो फैसला उनके हक में जाएगा, क्योंकि मुस्लिम मेजोरिटी वहां पे ज्यादा थी। और जैसे धीरे धीरे टाइम निकल रहा था, उनका ऑब्सेशन जो था कश्मीर को लेके वो भी बहुत ज्यादा बढ़ रहा था। जम्मू एंड कश्मीर के जो राजा थे, राजा हरि सिंह, वो हिंदू थे और वहां जो मेजोरिटी थी वो मुस्लिम थी। राजा किसी भी कीमत पे अपनी गद्दी नहीं छोड़ना चाहते थे, इसलिए जो भी ऑप्शन उनके सामने अवेलेबल थे वो सारे दिक्कत वाले ही थे। अगर राजा हरि सिंह पाकिस्तान से जाके मिलते हैं तो पाक बनेंगे। तो राजा हरि सिंह को अपनी गद्दी से बहुत ज्यादा प्यार था। अगर वो इंडिपेंडेंट भी रहते तो ये सबको पता था कि जो रियासत इन दोनों कंट्रीज के बीच में फंसेगी उसके लिए मुश्किल होगी। तो राजा हरि सिंह के लिए भी डिसीजन लेना बहुत मुश्किल था। जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा था वैसे पाकिस्तान का कश्मीर को लेकर ऑब्सेशन भी बढ़ रहा था। लेकिन उनके सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि जो उनकी आर्मी थी वो अंग्रेजों के हाथ में थी, तो वो चाह के भी कश्मीर के ऊपर ऐसे अटैक नहीं कर सकते थे। पाकिस्तान ने पैरेलली दस हजार लोगों की आर्मी खड़ी करी जो कि सिविलियंस की तरह दिखते हों, आजाद कश्मीर फौज, जो कि कश्मीर पे अटैक कर सके। अब ऐसा नहीं है कि मैं इंडियन हूं तो झूठे फैक्ट्स बता के पाकिस्तान को ब्लेम कर रहा हूं। जो भी चीजें मैंने बताई हैं पाकिस्तान ने यूएन के अंदर खुद एक्सेप्ट करी है और ये ऑन पेपर है। जितनी भी चीजें इस पूरी वीडियो में मैं बता रहा हूँ सारी की सारी इंटरनेट पे अवेलेबल है, सारे डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं, आप कुछ भी वेरीफाई कर सकते हैं, कुछ भी मैं अपने मन से नहीं बता रहा हूँ। हरि सिंह को जब आजाद कश्मीर फौज के बारे में पता चला तो वो बहुत ज्यादा श्योर थे कि आराम से जीत लेंगे। उनके जो चीफ ऑफ आर्मी थे राजेंद्र सिंह, उन्होंने फिर भी समझाने की कोशिश की कि जो हमारी फौज के अंदर मुस्लिम लोग हैं, एक ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि वो उनके साथ जाके मिल जाएं। लेकिन राजा हरि सिंह के पास भी कोई और ऑप्शन नहीं था। और जैसे जैसे लोग आगे बढ़ते गए, जिस चीज का डर था राजेंद्र सिंह को वही हुआ और ये लोग आउट ऑफ कंट्रोल होते गए। जब ये लोग बारामूला पहुंचे तो इन लोगों ने इतनी ज्यादा तबाही मचाई कि वहां के लोग आज तक वो चीज भूल नहीं पाए। जिस तरीके से पाकिस्तान का डिफेंस अंग्रेजों के हाथ में था, ठीक उसी तरीके से इंडिया का डिफेंस भी अंग्रेजों के हाथ में था। अब एक दिन के अंदर इंडिया आजाद सेना तो नहीं खड़ी कर सकता था, तो उन्होंने माउंटबेटन से बात करी। माउंटबेटन का स्टांस बहुत ही क्लियर था कि हम अपनी आर्मी का यूज किसी पे अटैक करने के लिए नहीं करेंगे। एक ही सिचुएशन में हम अपनी आर्मी का यूज करेंगे जब हमारे ऊपर अटैक हो रहा हो और हमें अपना डिफेंस करना हो। और क्योंकि कश्मीर इंडिया का हिस्सा उस समय नहीं था, इसलिए हम अटैक नहीं कर सकते। जब पाकिस्तान की सेना श्रीनगर से सिर्फ 50 किलोमीटर की दूरी पर रह गई थी, तब हरि सिंह ने इंडिया से मदद मांगी और इंडिया ने वीपी मेनन को हरि सिंह के पास भेजा एक डॉक्यूमेंट लेके। हरि सिंह ने वो डॉक्यूमेंट साइन किया और कश्मीर इंडिया का पार्ट बना। कुछ लोग जो कश्मीर को इंडिया का पार्ट नहीं मानते, उनका यह कहना था कि ये जो डॉक्यूमेंट था ये कंडीशनल एग्रीमेंट था, इसका मतलब ये नहीं कि Kashmir इंडिया का पार्ट बन गया। ये जो डॉक्यूमेंट वीपी मेनन ने साइन कराया था, ये वही डॉक्यूमेंट था जब इंडिया ने बाकी रियासतों को अपने साथ जोड़ा था तो उनसे साइन करवाया था। जब इंडिया ने Kashmir में अपनी फोर्सेज उतार के एक तरफ से पीछे करना चालू किया तो पाकिस्तान ने भी ट्राई किया कि वो भी अपनी फोर्सेज उतारें। उन्होंने अंग्रेजों से बात करी, लेकिन माउंटबेटन ने जो इंडिया से कहा था सेम वही चीज अंग्रेजों ने पाकिस्तान से भी कही कि Kashmir पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है और इस समय अगर हम फोर्सेज अपनी उतारेंगे तो वो एक अटैक माना जाएगा रादर देन एक डिफेंस। Kashmir और इंडिया के इस एग्रीमेंट को लेके जिन्ना बहुत ज्यादा फ्यूरियस थे। उन्होंने माउंटबेटन को बुला के बात करी कि इस एग्रीमेंट को हम मानते नहीं है, क्योंकि जब जूनागढ़ और पाकिस्तान के बीच में एग्रीमेंट हुआ था तो वहां पे उस एग्रीमेंट को माना नहीं गया था, बल्कि वहां पे प्लेबिसाइट हुआ था। तो माउंटबेटन ने भी यही इंडिकेशन दिए थे कि जब यहाँ पे शांति हो जाएगी तो यहाँ भी प्लेबिसाइट होगा। उसके बाद दो चीजें ऐसी हुई जिसके बाद से इंडिया का स्टांस थोड़ा सा वीक पड़ गया। पहली चीज, नेहरू जी मंच पे आके उन्होंने अनाउंस किया कि जैसे ही युद्ध विराम होगा उसके बाद हम लोग प्लेबिसाइट कराएंगे। और दूसरी चीज, जब ये एक डेढ़ साल से युद्ध चल रहा था तो इस पूरी कंट्रोवर्सी को रिजॉल्व कराने के लिए नेहरू जी यूएन चले गए। अब जो लोग यूएन जाने से खुश नहीं थे उनका यह कहना था कि जब एक डेढ़ साल से युद्ध चल रहा था तो उसको थोड़ा और एक्सटेंड कर लेते और पूरा एरिया ले लेना चाहिए था रादर देन यूएन जाने के। फिर यूएन का रेजोल्यूशन आया जिसमें तीन पॉइंट थे। पहला पॉइंट उसमें से यह था कि जो भी जहां पे है वहीं पे रुक जाए और लड़ाई को आगे कंटिन्यू ना करे। दूसरा पॉइंट उसमें यह था कि पाकिस्तान की फोर्सेस को Kashmir को पूरी तरीके से खाली करना होगा और उसके बाद इंडिया की फोर्सेस पीछे हटेंगी। तीसरा पॉइंट यह था कि जब ये दोनों फोर्सेस पीछे हट जाएंगी तो वहां की जनता डिसाइड करेगी कि उनको पाकिस्तान के साथ जाना है या फिर इंडिया के साथ जाना है या फिर इंडिपेंडेंट रहना है, यानी कि वोटिंग होगी वहां पे, प्लेबिसाइट होगा। तब से लेके आज तक जिस पॉइंट पे लड़ाई रुकी है उसको एलओसी कहते हैं, लाइन ऑफ कंट्रोल, और जिस एरिया में पाकिस्तान है उसको पाकिस्तान ऑक्यूपाइड Kashmir कहते हैं। और तब से लेके आज तक इसका कोई सोल्यूशन हुआ।
और सर ने जो बताया है ना, मुझे तो ये मतलब इसमें कोई मतलब नहीं लगता कि कोई बंदा अपने से कोई बना के बता रहा है।
नहीं, बिल्कुल सबूत के साथ उन्होंने
उन्होंने सबूत के साथ और ऑथेंटिक वीडियो है,
उन्होंने अथेंटिक जो अथेंटिक हर चीज़ उन्होंने बात की है कि इंटर हर डॉक्यूमेंट जो है वो यूट्यूब पर है, आप सर्च कर सकते हैं,
हकीकत से पर्दा उठाया है।
और
इस
कोई बात नहीं।
गूगल पर है और उसका बकायदा उन्होंने जो एग्रीमेंट
सबूत।
क्या वीडियो देख रहे थे तो भाई Nitish Rajput वो एक एक्सप्लेन कर रहे थे कि Kashmir का इशू के ये क्या चला था, क्या हुआ था। और इस इशू में काफ़ी इशू आ जाते हैं। एक इशू में जैसा कि जूनागढ़ है, हैदराबाद है और kashmirissue भी है। इनका ये इशू भाई क्योंकि
थी, लेकिन वहाँ का जो राजा था वो मुस्लिम था, तो उन्होंने पाकिस्तान के साथ जो है वो सिग्नेचर कर लिए पेपर पे पाकिस्तान के साथ शामिल होने के, लेकिन वहाँ पे जो आबादी थी वो नहीं मानी और वो इंडिया के साथ चले गए। इसी तरह से Kashmir में भी जो है Kashmir के लोग भी यही चाहते थे कि वो पाकिस्तान के साथ मिले, लेकिन ये कॉन्फ्लिक्ट जो है वो तब से चल रहा है और अभी तक ये मसला हल नहीं हुआ, क्योंकि Kashmir का जो राजा।
करूंगा।
यस लेडीज एंड जेंटलमैन, अब हम कुछ अपने इंडियन बहन भाइयों से सुनना चाहेंगे। ये pakistani नहीं है, ये मुस्लिम नहीं है, इन्होंने जिस तरह से चीज़ें बताई हैं, अब वो बताएं लोग जो हम मानते हैं कहीं यहाँ पाकिस्तान से भी बहुत सारे लोग यू नो जज्बाती हो जाते हैं, इंडिया से भी हो जाते हैं, तो वहाँ के सिनेरियो को समझने की ज़रूरत है कि एक्चुअल कंडीशन।
पता थे क्योंकि हमारे मुआशरती उलूम जो हम पीएचडी पढ़ते हैं तो उसमें भी पढ़ाया जाता है। लेकिन बेसिकली जो हम भी समझते हैं और जो इंडियन भी समझते हैं वो यही है कि इलेक्शंस होने चाहिए थे, ठीक है। अगर इलेक्शन हो जाते तो ये मसला ख़त्म हो जाता। मे बी कि, कि वो अब अलहदा से रियासत तो बन नहीं सकती थी क्योंकि वो बता चुके हैं कि वो दो बड़े।